देखो यार क्या किस्मत है मेरी, लगभग यार एक महीने तक कोई सीरीज नहीं देखी और लगभग यार कल से लेके आज तक ये चौथी सीरीज हो गई है। लगभग यार दो दिन में चार सीरीज यार निपटा डाला। जी हम बात करने वाले एक और नई सीरीज के बारे में जिसका नाम होने वाला है delhi crime और इसी का सीजन टू यार फाइनली आउट हो गया और इसी का करेंगे रिएक्शन। देखेंगे क्या देखने को मिला इसमें, क्या अच्छा था क्या बुरा था, इन सब बातों को बताएंगे डिटेल में। पर हाँ इस इंट्रो के बाद तो अगर आपको पहले इसके स्टार कास्ट के बारे में थोड़ा बता दें तो उसमें देखने को मिलने वाली है शेफाली शाह, साथ में राशिका दुग्गल और आदिल हुसैन और इनसे अलग भी कुछ और भी अच्छे एक्टर। फिर बात निकल के आती है स्टोरी क्या है, पूरी कहानी क्या है और क्या उसके लिए सीजन वन को देखना जरूरी है। तो देखो यार सीजन वन अगर आपने नहीं देख रखा है तब भी इसको देख सकते हो, इतना कोई ज्यादा प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। स्टोरी पूरी तरीके से फ्रेश है। कच्छा बनियान गैंग के ऊपर यार फोकस कर रही है, जो यार कुछ लोग मर्डर कर रहे हैं और दोबारा से सक्रिय हो गए हैं और मर्डर चालू हो गए हैं उनकी तरफ से, और इसी से पुलिस वाले परेशान हैं। अब वो इस केस को किस तरीके से हैंडल करते हैं और आगे स्टोरी हमें क्या दिखाती है, इन सब बातों को जानने के लिए आपको देखना होगा सीरीज को, जो मिलेगी Netflix पर। अब अगर आप देखने का प्लान करो, जाने के बारे में सोच रहे हो, दो मिनट पहले वीडियो में रुक जाओ, पहले, पहले सुन लो कि सीरीज यार कैसे लगने वाली है, स्क्रीन प्ले कैसा है, बैकग्राउंड स्कोर कैसा है, एक्टिंग कैसी है, प्लस क्या कोई लेंथ वाली प्रॉब्लम तो नहीं है और क्या आपको देखना चाहिए नहीं देखना चाहिए। तो अगर पहले बात कर ले इसकी कहानी से, तो हाँ यार कहानी अच्छी है। इसके साथ ही सबसे बड़ा प्लस पॉइंट ये है ना कि यार इसके पास बहुत ज्यादा लेंथ नहीं थी, लगभग यार पांच एपिसोड की सीरीज थी और उसके भी यार लेंथ बहुत ज्यादा नहीं है। सभी एपिसोड का लेंथ यार लगभग पैंतीस से लेकर पचपन के बीच में था और इसी वजह से लगभग आप साढ़े तीन घंटे में पूरी सीरीज को आराम से खत्म कर सकते हो, जो इसके लिए यार सबसे बड़ा प्लस पॉइंट साबित हुआ है, क्योंकि यार इतने देर में लोग यार बहुत कुछ दिखा जाते हैं और ऑडियंस को बोर होने का मौका नहीं देते हैं। जिस तरीके से स्टोरी को ये लोग रखते हैं फिर भी यार ऑडियंस कनेक्शन इसमें अच्छा जुड़ा रहता है, आपको पता होता है, पर फिर भी आप आगे सीरीज को देखने के लिए इंटरेस्टेड होते हो। यहाँ पे जो कैरेक्टर राइटिंग है, देखो पहले भी यार इस सीजन की यार कैरेक्टर राइटिंग बहुत ज्यादा अच्छी थी और यहाँ भी यार बहुत ज्यादा अच्छी है। आप लगभग सभी कैरेक्टर से कनेक्ट हो जाने वाले हो अगर आपने सीजन वन देख रखा है। अगर आपने सीजन वन देख रखा है तो इसकी जरूरत ही नहीं पड़ेगी, पर अगर सीजन टू देखने गए हो डायरेक्ट तब भी आप आराम से कनेक्ट कर जाओगे। साथ में जिस तरीके से पूरे स्टोरी को प्रेजेंट करते हैं पूरे सीरीज में, वो चीज भी आपको यार अच्छी लगने वाली है। बात कर ले स्क्रीन प्ले के बारे में, तो चाहे यार फर्स्ट वाला एपिसोड हो या लास्ट वाला एपिसोड हो, दोनों ही अच्छे थे। हाँ यहाँ जो तीसरा और चौथा एपिसोड है वो थोड़ा मुझे यार उसमें डाउट हुआ कि उसको यार थोड़ा और शॉर्ट कर सकते थे अगर ये लोग चाहते तो। यहाँ तक कि यार चौथा एपिसोड बहुत ज्यादा लंबा नहीं है, लगभग यार पैंतीस से छत्तीस मिनट का था और फिर भी वहां पे थोड़ा बहुत यार स्टोरी खिंचती हुई दिखाई दी मुझे। ऐसा लगा कि यार इसमें जो चीजें हो रही हैं वो इतनी ज्यादा जरूरी नहीं है पूरे मेन स्टोरी के लिए। तो यार ये थोड़ा मैंने नोटिस किया है, जो शायद आपको लग सकता है या अभी न लगे, हो सकता है बस मुझे ही ऐसा फील हुआ हो। प्रोडक्शन वैल्यू यार काफी हद तक भयंकर है, जो यहाँ पे यार पुलिस की इंक्वायरी चलती है, जो काफी सारे चेस सीक्वेंस है और उसके बाद यार जिस तरीके से कई जगह स्टोरी टर्न करती है, सस्पेंस खुलते हैं, वो सब चीजें यार स्टोरी के प्लस पॉइंट में आती हैं, आपको सरप्राइज करेंगी और आपका इंटरेस्ट बनवाएंगी सीरीज की तरफ, जो एक अच्छी बात थी पूरे सीरीज के लिए। हाँ यहाँ के सस्पेंस और ट्विस्ट लगभग सारे काम करके गए हैं और जो यार सीरीज के लिए एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट साबित हुए हैं। बीजीएम यार सीरीज का अच्छा था, काफी हद तक बेहतर है। अगर बात कर ली इसमें एक्टिंग के बारे में, तो जो मेन लीड में स्टार थी इसमें पूरी, चाहे शेफाली शाह हो या इनसे अलग जितने भी एक्टर देखने को मिल रहे हैं, लगभग सभी काम आपको पसंद आने वाला है, गारंटी से आने वाला है। एक्टिंग में काम खराब देखने को नहीं मिलेगा कहीं भी आपको।
और ये एक बढ़िया बात थी पूरे सीरीज के लिए। तो अगर ओवरऑल बात कर लें पूरे सीरीज के बारे में तो सीरीज यार अच्छी है, कम टाइम लेती है आपसे और बहुत कुछ दिखाने की कोशिश करती है। सीरीज की स्टोरी भी लगभग यार फ्रेश ही लगी मुझे, जिस तरीके से इंक्वायरी चली है, जिस तरीके से पूरा क्लाइमेक्स लिखा गया है और उसके बाद जो हमारे सामने निकल के आता है पूरा, वो चीज़ यार अच्छा था। पूरे सीरीज में चाहे टेक्निकल वर्क हो या स्टोरी की राइटिंग हो या स्क्रीन प्ले की राइटिंग हो, लगभग यार अच्छी लगेगी आपको। तो यार मिस नहीं करना चाहिए। अगर आपने सीजन वन को देख रखा है तो भैया आराम से आके देखो, नहीं देखा है तो सीजन टू को भी देखोगे तो इंटरेस्ट बनेगा, गारंटी से आप इंजॉय करने वाले हो और हंड्रेड परसेंट करने वाले हो। तो फिर जाओ देखो, इंजॉय करो। मिलते हैं एक नई वीडियो साथ में। अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दो, शेयर कर दो, कमेंट कर दो। मिलते हैं नई वीडियो साथ में। बाकी हमारे दो रिव्यू और चैनल पे आउट हो गए तो उसको भी जाके देख सकते हो, I am mature का और क्रिमिनल जस्टिस सीजन थ्री का। तो फिर उनको जाओ देखो, मिलते हैं नई वीडियो साथ में।